जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha King Official पे। इस वीडियो की शुरुआत करने के पूर्व में सबसे पहले आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप जिस कार्य में लगे हुए हैं आप तन मन और धन के साथ पूरे लगे रहें। जिस प्रकार से लोगों को एक समय के बाद ऐसा नहीं है, कभी ना कभी आपको सफलता ज़रूर मिलेगी, आप निराश ना हो। जिस क्षेत्र में आप जुड़े हुए हैं उस क्षेत्र में आप बने रहें और अपने आप पर आत्मविश्वास बना रखें, निश्चय ही आने वाले समय में आप सफल होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस Khortha Dose के पंद्रहवें एपिसोड में। हम बात करेंगे आज पंद्रहवां ये वीडियो सेशन होने वाला है इस नाइट सेशन का। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के, आज के पहले सवाल की ओर आते हैं। और आज जो सवाल आपका जुड़ा हुआ होगा वो विश्वनाथ दशौंधी'राज जी से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोगों ने शामिल करने का प्रयास किया है। तो विश्वनाथ दशौंधी'राज, इनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोग लाने का प्रयास किए। हालांकि यहाँ पे दस प्रश्न आपको मिलेगा, लेकिन उनसे जुड़े हुए जो भी घटनाएं हैं वो सभी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे बिंदुवार तरीके से। चलिए पहला सवाल है कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जी के लेतारे गलत कथन के छांटा। आपको बताना कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जी से संबंधित कौन सी कथन जो वो गलत है, सही नहीं है। तो इनकर जन्म पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी भेल हले। इनकर बापे के नाम मुखराम दसौंधी हके, इनकर माए के नाम फूटा देवी, जबकि इनकर जन निधन यानी मृत्यु सोलह अक्टूबर दो हज़ार नौ के भेल रहे। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। यानी अगर देखा जाए तो ऑप्शन ए को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी ऑप्शन सही है। इनके पिता का नाम मुखराम दसौंधी तो इनके माता का नाम फूटा देवी, जबकि इनका निधन जो वो सोलह अक्टूबर दो हज़ार नौ को हुआ है। लेकिन इनका जन्म जो है पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नहीं, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को हुआ है। तो इनका जन्म जो हुआ है वो पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को विश्वनाथ दशौंधी'राज जी का जन्म हुआ है। तो ये आपको याद रखने हैं। और राज ये उपनाम से जाने जाते हैं, है ना। कई बार सवाल ये पूछा जाता है कि राज उपनाम से खोरठा के कौन साहित्यकार जाना जाते हैं, तो विश्वनाथ दशौंधी'राज। चलिए अगला सवाल है कि उनतीस जनवरी दो हज़ार छह के झारखंड के कौन राज्यपाल राज जी यानी दसौंधी राज जी श्रेष्ठ साहित्यकार रूप में सम्मानित करल हला। तो आपको इनमें से बताना कि इनमें से कौन से राज्यपाल थे जो कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जी को उनतीस जनवरी दो हज़ार छह ईस्वी को, उनतीस जनवरी दो हज़ार छह ईस्वी को जो वो श्रेष्ठ साहित्यकार के रूप में इन्हें जो वो सम्मानित किया था। तो ये आपको बताना है कि वो राज्यपाल कौन से थे, ये राज्यपाल आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी यानी सैयद सिब्ते रजी। भारतीय भाषा साहित्य न्यास रांची द्वारा श्रेष्ठ साहित्य उनतीस जनवरी दो हज़ार छह ईस्वी को इन्हें जो है वो श्रेष्ठ साहित्यकार के रूप में सम्मानित किया गया था। सैयद सिब्ते रजी जो कि उस समय राज्यपाल थे। अगर इनका देखा जाए समय काल तो दस दिसंबर दो हज़ार चार से दस दिसंबर दो हज़ार चार से लेकर के अगर हम इनके कार्यकाल की बात करें तो 25 जुलाई 2009 तक, 25 जुलाई 2009 तक ये झारखंड के कौन से राज्यपाल रहे? तो चौथे राज्यपाल माने जाते हैं। अगर विनोद चंद्र पांडे जो एक कार्यवाहक राज्यपाल के रूप में उनको अगर छोड़ दिया जाए तो ये चौथे नंबर के राज्यपाल झारखंड के रहे, चौथे राज्यपाल सैयद सिब्ते रजी। और अगर नाम के क्रम में देखा जाए तो इनका पांचवा आता है, क्योंकि दूसरा में, पहला में प्रभात कुमार थे, दूसरा में विनोद चंद्र पांडे, वीसी पांडे, फिर एम रामा जोइस, वेद प्रकाश मारवा, उसके बाद आते हैं सैयद सिब्ते रजी, फिर इसके बाद शंकर नारायणन, एम ओ एच फारूक, सैयद अहमद, द्रौपदी मुर्मू। इस प्रकार से क्रम जो है वो देखने को मिलता है। बाकी का अभी का वर्तमान तो आप सभी को पता ही है रमेश बैस जी के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल देखते हैं और साथ ही साथ याद रखेंगे खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद बोकारो के द्वारा उन्हें खोरठा साहित्य में विशिष्ट सेवा के लिए उन्नीस सौ बानवे में श्रीनिवास पांडे सम्मान भी दिया गया है। विश्वनाथ दशौंधी'राज जी का जन्म ठाव बतावा, तो आपको बताना है कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जी का जन्म जो है वो कहाँ पे हुआ है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, भटमुरना कतरास में इनका जो वो जन्म हुआ है, भटमुरना कतरास में। तो इसका भी सही आंसर आपको बता देना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और ऐसे सवाल आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। एकर में कौन रचना विश्वनाथ दशौंधी'राज जी के लिखल नाय लागे, इनमें से आपको बताना है कौन सी रचना इनके द्वारा नहीं लिखी गई है। भगजोगनी जो कि एक उपन्यास है, अगर इनकी रचनाओं में अगर हम बात करें तो भगजोगनी जो कि एक उपन्यास है, अजगर जो कि एक नाटक है और माटिक पुथल जो कि एक कहानी है। तो ये तीनों रचनाएं जो वो विश्वनाथ दशौंधी'राज जी के द्वारा लिखा गया है। लेकिन सैर सगरठ, ये ऑप्शन डी की अगर बात करें तो सैर सगरठ जो वो ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है, जिनका उपनाम जो वो झारपात उपनाम से भी ये जाने जाते हैं। ए के झा जी के बारे में आप सभी को पता ही होगा, उनका पूरा नाम अजीत कुमार झा है, जिनका जन्म 20 जून उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को चंडीपुर कसमार बोकारो में हुआ था। उनके पिता का नाम लक्ष्मी नारायण झा था और उनकी माता का नाम कुसुम बाला देवी थी। कुसुम बाला देवी, ठीक है, कुसुम बाला देवी, और पिता का नाम लक्ष्मी नारायण झा। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, एकर में कौन टा लिखल रचना दसौंधी जी नाय लागे? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी रचना जो वो दसौंधी राज जी के द्वारा नहीं लिखा गया है। ढलती शाम का सूरज और वेदना के पंख, ये दो ऐसी रचनाएं जो कि हिंदी में लिखा गया। बता दें कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जितने ये कुशल खोरठा भाषा में थे उतने ही कुशल हिंदी भाषा में भी माने जाते हैं, माने जाते हैं। और ये दोनों भाषाओं में एक समान रूप से जो वो रचनाएं जो इन्होंने की है, हिंदी में भी और खोरठा में भी।
तो बता दें कि ढलती शाम का सूरज जो वो हिंदी उपन्यास है, ये हिंदी में लिखा गया एक उपन्यास है ढलती शाम का सूरज। और वेदना के पंख ये बता दें कि हिंदी एक कविता संग्रह है, हिंदी कविता संग्रह है। जबकि महुआ जो है वो पहली खोरठा कहानी मानी जाती है जो कि 1970 में खोरठा पत्रिका में ये प्रकाशित हुआ था, जिसमें पानुरी जी ने संपादन किया था महुआ को। तो बता दें कि महुआ क्या है, तो यह एक कहानी है, खोरठा कहानी है। जबकि कविता पुराण की अगर बात करें, कविता पुराण, तो इसको किसके द्वारा लिखा गया है, तो कविता पुराण को लिखा है वो ए के झा जी के द्वारा लिखा गया, जो कि एक बाल साहित्य या बाल कविता के रूप में जाना जाता है कविता पुराण। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये रचना जो वो दसौंधी राज जी के द्वारा नहीं लिखा गया है। अगला सवाल है कि पुटुस आर परास दसौंधी जी के लिखल कैसन रचना हकै। तो पुटुस आर परास ये रचना जो लिखा गया है वह किस प्रकार की या किस विधा की रचना है? कहानी संग्रह है, कविता संग्रह है, उपन्यास है या फिर नाटक है? तो बता दें कि पुटुस और परास जो है यह एक कविता संग्रह है। क्या है? यह एक कविता संग्रह है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। कविता संग्रह में अगर बात किया जाए, इसका जो प्रकाशक के रूप में जाना जाता है वो बालीडीह खोरठा कमेटी के रूप में जाना जाता है। इस पुस्तक की रचना जब किया गया था कविता संग्रह की इस पुस्तक का, तो इसका जो प्रकाशक माना जाता है वो बालीडीह खोरठा कमेटी के द्वारा माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं। अगला सवाल है आज का, एकर में कौन रचना दसौंधी जी के लिखल नाय लगे? तो इनमें से कौन सी रचना है जो कि दसौंधी जी के द्वारा नहीं लिखा गया? तो तेतरी, लहर और घुर मुंडरी बेलतर, ये तीनों तो रचना लिखा गया। सैर सगरठ ये ए के झा जी का रचना है, ये इसके बारे में पहले बता दिए। अगर बात करें तेतरी, तो तेतरी क्या है? यह एक खोरठा उपन्यास है। यह क्या है? एक उपन्यास है। लहर क्या है? तो लहर एक कविता है। क्या है? खोरठा में लिखा गया एक कविता है। जबकि घोर मुंडरी बेलतर यह एक क्या है? यह एक लघु कथा है। क्या है? यह एक लघु कथा है। तो ये सभी चीजें आपको ध्यान में रखने हैं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, सैर सगरठ, जिसको ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। तितकी पत्रिका के संपादन दसौंधी जी कौन बछर करल हला? तो तितकी पत्रिका के संपादन जो वो दसौंधी राज जी के द्वारा किस वर्ष किया गया था? तो तितकी पत्रिका जो वो अलग अलग जगहों से प्रकाशित होता है। ये धनबाद से भी प्रकाशित होता है, धनबाद में जैसे बरवा अड्डा से, बरवा अड्डा से भी प्रकाशित होता है, बोकारो से प्रकाशित ए, इसका प्रकाशन होता था, ठीक है, बोकारो से भी छपता था, और रामगढ़ से भी, इसके अलावे कतरास से। तो ये चार जगह से यह जो वो प्रकाशित होता था। ये चारों जगह आपको नाम याद रखने। धनबाद, धनबाद से कौन करते थे? तो श्रीनिवास पानुरी। कतरास से कौन करते थे? तो कतरास से विश्वनाथ दशौंधी'राज के द्वारा।
बोकारो में दो व्यक्ति थे, उनका नाम आपको कमेंट करके बताना है कि बोकारो और रामगढ़ में किसके द्वारा जो वो तितकी पत्रिका का संपादन किया जाता था। ये आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि बोकारो से और रामगढ़ से तितकी पत्रिका का संपादन किसके द्वारा किया जाता था, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, विश्वनाथ दशौंधी'राज कौन बछर मैट्रिक परीक्षा पास कर हला? तो विश्वनाथ दशौंधी'राज जी के बारे में अगर शिक्षा दीक्षा की बात किया जाए तो ये matric Ganga Narayan memorial high school से इन्होंने स्कूली शिक्षा पास किया उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। फिर उन्होंने जो वो बीए किया आरएसपी कॉलेज झरिया से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। फिर इन्होंने एमए जो वो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, एमए जो है इन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया रांची विश्वविद्यालय से। और डीपी, डीपी नेट ये देवघर से उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में इन्होंने किया था। तो इस प्रकार से इनकी जो शिक्षा दीक्षा रही है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है और आज का ये आखिरी सवाल है। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। विश्वनाथ दशौंधी'राज जौने स्कूले स्कूले पढ़ला वह स्कूले मास्टर बनला, उ स्कूल के नाम बतावा। तो विश्वनाथ दशौंधी'राज एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं, एक ऐसे खोरठा साहित्यकार के रूप में माने जाते हैं, साथ ही साथ एक ऐसे शिक्षक के रूप में जाने जाते हैं कि जिस स्कूल से उन्होंने शिक्षा दीक्षा ली उसी स्कूल में वो शिक्षक के रूप में कार्यरत हुए और वो दो हज़ार तीन ईस्वी तक, ठीक है, उन्नीस सौ छियानवे से इसके पहले शिक्षक, ए, हिंदी के शिक्षक बनते हैं, हिंदी भाषा के ये शिक्षक के रूप में बने थे। तो यहाँ से भी सवाल बन सकता है कि विश्वनाथ दशौंधी'राज जो वो किस भाषा के शिक्षक बने थे, तो हिंदी भाषा के शिक्षक बने थे। और जिस स्कूल से ये पढ़े उसी स्कूल में इन्होंने जो वो वहाँ पे शिक्षक के रूप में कार्यरत भी रहे। उन्नीस सौ छियानवे में बाद में वो महाराज जी उच्च विद्यालय बिजुलिया चले गए, जहाँ पे दो हज़ार तीन ईस्वी में वो शिक्षक पद से रिटायर किए। तो दो हज़ार तीन में ये जो वो शिक्षक पद से रिटायर हुए थे। उसके पूर्व में जो वो एक लंबे समय तक इन्होंने जो वो शिक्षक के रूप में इन्होंने कार्य किया और कई बच्चों को जो वो शिक्षा के क्षेत्र में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा अहम योगदान भी दिया। अगर इनकी कुछ साहित्य रचनाओं के बारे में हम बात करें तो ढलती शाम का सूरज जो कि एक उपन्यास है हिंदी का, वेदना के पंख कविता संग्रह है हिंदी में, महुआ जो कि उन्नीस सौ सत्तर में लिखे गई एक खोरठा कहानी है, भगजोगनी उपन्यास है, अजगर जो कि खोरठा नाटक है, माटिक पुथेल एक कहानी है, पुटूस और परास एक कविता संग्रह है, घुर मुंडरी बेलतर लघु कथा, बिहार भूमि ये हिंदी पत्रिका है जो कि कतरासगढ़ से प्रकाशित होता था उस समय, तेतरी जो कि उपन्यास है, लहर एक कविता है, तनी सुन रे मानुस जो कि कविता लिखा गया इन्हीं के द्वारा, और तितकी पत्रिका उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर से पह, पहले जो वो ये संपादक के रूप में कार्य की है। इनकर रचना आदिवासी पत्रिकाएं छपल और आकाशवाणी रांची से रचना कर प्रकाशित हवहल है। खोरठा साहित्यिक गद्य विधा विकासें इनखर योगदान कर भुलावल ना जाए पारे। ऐसन खोरठा प्रेमी लेखक और विद्वान के सम्मान मिले के चाही जकर उ सदैव हकदार रहत।
ऐसे खोरठा प्रेमी और ऐसे खोरठा के आगे ले जाने में जिन्होंने इतनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, आज भी उन्हें जो वो वैसा सम्मान नहीं मिला मिला तो कहीं ना कहीं यह बात जो वो अंदर से थोड़ा चुभती है कि जिस व्यक्ति ने खोरठा भाषा के लिए या यहाँ के क्षेत्रीय भाषाओं के लिए इन्होंने इतना अपना सब कुछ न्यौछावर किया, इतना इन्होंने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया, इतना उन्होंने मेहनत किया और उनको अच्छा से अगर कहीं एक सम्मान नहीं मिलता तो ये थोड़ा अच्छा बात नहीं। उन्हें हमेशा एक सम्मानित रूप में जाना जाना चाहिए और उन्हें सम्मानित भी किया जाना चाहिए, हमेशा याद रखा जाना चाहिए कि उन्होंने जो वो खोरठा के रूप में एक अद्वितीय कार्य करके दिखाया है। जैसे कुछ ऐसे साहित्यकार के रूप में अगर हम बात करें, खोरठा के तो ऐसे साहित्यकार बहुत हैं, लेकिन उनमें से अगर कुछ प्रमुख अगर साहित्यकारों के बात, बारे में बात करें, जैसे जो चर्चित साहित्यकारों के रूप में जाने जाते हैं, जैसे श्रीनिवास पानरी, विश्वनाथ दशौंधी'राज, ए के झा, शिवनाथ परमाणिक, बी एन ओहदार, राजा दलेल सिंह, भुवनेश्वर दत्त शर्मा व्याकुल, चितरंजन महतो चित्रा जी, विनोद कुमार, संतोष कुमार महतो, सुकुमार, शांति भारत, गजाधर महतो, श्याम सुंदर महतो, जनार्दन गोस्वामी व्यथित, विश्वनाथ प्रसाद नागर, सिराजुद्दीन अंसारी सिराज, परितोष कुमार प्रजापति, दिनेश दिनमणि, बंसीलाल बंसी, महेंद्र प्रबुद्ध, गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी, तितकी राय, कृष्णचंद्र दास आला, महेश गोलवार, चतुर्भुज साहू जैसे कई ऐसे खोरठा साहित्यकार हैं जिनका नाम अगर पढ़ने के लिए बैठे तो लगभग अस्सी से सौ ऐसे खोरठा के साहित्यकार हैं जिन्होंने खोरठा भाषा को एक कह सकते हैं कि ऐसा दर्जा दिया कि आज झारखंड में अगर बात करें तो सबसे अधिक किसी भाषा का अगर बो, ए, बोलने वाले बोलने वाले लोग अगर हमें झारखंड में देखने को मिलता है तो वो खोरठा भाषी लोग हैं। हाँ, ये सच है कि कुछ लोग जो वो खोरठा भाषा थोड़ा बोलने में हिचकिचाते हैं या अपने आप को थोड़ा कम आंकने का प्रयास करते हैं या अपने आप को ऐसा लगता है कि अगर खोरठा बोलेंगे तो पता नहीं लोग क्या बोलेंगे कि ये तो अनपढ़ गवा अनपढ़ गवार की भाषा बोल रहा है, ये तो खोरठा बोल रहा है। ऐसा कई लोगों का आज भी मानसिकता बना हुआ है, लेकिन इन मानसिकताओं को दूर करने का प्रयास करना है और हम सभी को मिलकर के जो हमारा मातृभाषा है, भले मातृभाषा हम हिंदी हिंदी का भी सम्मान करते हैं, संस्कृत का भी सम्मान करते हैं, अन्य भाषाओं का भी सम्मान करते हैं, लेकिन जो हमारा क्षेत्रीय भाषा है उसको कभी हम नहीं भूल सकते हैं। जो हमारी मिट्टी से जुड़ा हुआ है, हमारे घर से जुड़ा हुआ है, जो कि हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, उस भाषा को कभी आप विलोपित नहीं होने दें, उसके लिए हमेशा आगे बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें। तो उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करें। तो आप सभी को अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।